हेलो फ्रेंड्स, अगर आप इंडिया में रहते हो और ecommerce करते हो या ecommerce में आपका इंटरेस्ट है और आप ज़्यादा पैसे कमाना चाहते हैं और कुछ नया करना चाहते हैं और कुछ नए कस्टमर बेस को टारगेट करना चाहते हैं, तो दो ऐसे मार्केट प्लेसेस हैं जो बहुत सारे सेलर्स इंडिया में इग्नोर करते हैं, या तो उनको उतना मालूम नहीं है कि वो मार्केट प्लेसेस उनके लिए कितना बेनिफिशियल है और उनको इतनी अवेयरनेस नहीं है कि इसमें इनरोल कैसे किया जाता है। दो ऐसे मार्केट प्लेसेस हैं जो हाल फिलहाल में बहुत अच्छा कर रहे हैं और वहाँ पे जितने सेलर्स इनरोल हो जा रहे हैं उनका प्रॉफिट मार्जिन भी अच्छा है और वो ज़्यादा पैसे बना पा रहे हैं या अर्न कर पा रहे हैं बाकी मार्केट प्लेसेस के कंपैरिजन में जो इंडिया में ऑलरेडी चल रहे हैं। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। मैं बात कर रहा हूं jiomart और Etsy की। पहले बात करता हूं मैं jiomart की, बट याद रखिए वो चाहे jiomart हो या चाहे Etsy हो, अगर आपको यहाँ पे ecommerce करना है, ऑनलाइन सेलिंग करना है, तो पैसे तो आप बहुत कमाएंगे यहाँ पे, लेकिन ये ऐसे सेलर्स को इनरोल नहीं करते हैं जो कि फोटो किसी दूसरे सेलर की कॉपी कर रहे हैं, लिस्टिंग का जो डेटा है वो किसी दूसरे सेलर का है, जो आइटम है वो ऑर्डर आने के बाद मार्केट से जाके खरीद के लाके उसको शिप करते हैं। कुल मिला के ये जो थर्ड क्लास सेलर्स होते हैं जिनका कोई मोटो नहीं है, कोई ऑब्जेक्टिव नहीं है, ऐसे सेलर्स को Etsy और jiomart बिल्कुल अलाउ नहीं करते हैं। अगर आप सीरियस सेलर हैं, आपके पास अपना ब्रांड है, अपनी आइडेंटिटी है, तो बहुत आसानी के साथ ये मार्केट प्लेसेस आपको अलाउ कर देते हैं। jiomart की अगर बात करें तो jiomart पे जो कस्टमर बेस है ना वो अलग है। आप Amazon, Flipkart कहीं पे भी सेल कर रहे हो, लेकिन अगर आप jiomart पे सेल करते हो तो आपको एक नया कस्टमर बेस मिलता है, एक नई पहचान मिलती है। लेकिन jiomart में सेल करने से पहले ऐसा नहीं है कि कोई भी जाके jiomart पे सेल करने लगेगा। jiomart पे सेल करने के लिए आपको एक फॉर्म भरना पड़ता है, एक्सप्रेस इंटरेस्ट फॉर्म। वो फॉर्म जब आप भरेंगे तो बेसिकली वहाँ पे वो सेलर इंटरेस्ट फॉर्म होता है जिसमें आपका बिजनेस नेम, आपके फ़ोन नंबर और आपका बिजनेस का एड्रेस लिया जाता है। और उसके बाद एक बार आप फॉर्म सबमिट करते हैं तो जो jiomart की टीम है, जो रिलायंस की टीम है, वो कॉल बैक करेगी और वो बाकी फर्दर प्रोसेसिंग करके आपको ऑन बोर्ड कराएगी अगर उसको लगता है कि ये सेलर हमारे मार्केट प्लेस के लिए बढ़िया है।
कहने का मतलब jiomart में ऐसा नहीं है कि तुरंत आप गए, अकाउंट बना लिए, लिस्टिंग कर दिए और सेल करने लगे। नहीं, jiomart पहले वेरीफाई करता है कि ये सेलर हमारे लायक है या नहीं है, इसका लेवल क्या है और ये सेलर कैसा परफॉर्म कर रहा है अभी फ़िलहाल इंडिया में। इसीलिए jiomart पे थोड़ा से सेलर्स कम जा पाते हैं। मैंने पहले ही कहा, जो सेलर सीरियस नहीं है, जो अच्छा काम नहीं करते हैं, उनका कोई मोटो नहीं है, ऐसे सेलर्स को ये आइडेंटिफाई कर लेते हैं, उनको ऑन बोर्ड ही नहीं करने देते हैं। तो यहाँ पे आपका जो अननेसेसरी कंपटीशन बढ़ जाता है ना, कि रातों रात आपकी सब फोटोज कॉपी कर लें, डेटा कॉपी कर ले रहे हैं, ऐसे लोग कम होते हैं, ना के बराबर होते हैं। तो आपको इसका भी बेनिफिट मिलेगा। साथ में jiomart बहुत टाइमली पेमेंट करता है अपने सेलर्स की, कोई डिले नहीं, कोई पार्शियलिटी नहीं, तो आपको पेमेंट भी यहाँ पे टाइमली मिलेगी। तो jiomart को आप ट्राई कर सकते हैं, इंटरेस्ट फॉर्म भर करके आप ट्राई कर लीजिए। अगर आपको कॉल बैक करते हैं और आप इनरोल हो जाते हैं तो आपका क्या, आपको तो फ़ायदा ही होना है ना, क्योंकि आपको एक नया बेस मिल गया, एक नया मार्केट प्लेस मिल गया, एक नया कस्टमर बेस मिल गया। तो अगर आप कहीं दूसरे मार्केट प्लेसेस पे सेल करते हैं तो आप jiomart पे भी सेल करिए, आपको फ़ायदा जरूर मिलेगा। अब बात करते हैं etsy की। etsy एक इंटरनेशनल मार्केट प्लेसेस है जो मोर देन 200 कंट्रीज में सेल कर रहा है। प्रेजेंट टाइम में 200 से ज़्यादा कंट्रीज में etsy ऑपरेट करता है। etsy कैसे काम करता है, कितनी फी है, कैसे लिस्टिंग करते हैं, कब पैसा मिलता है, ये सब मैं बता चुका हूं। इस सारी वीडियोज आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी। तो etsy क्या है ना, अगर आपको बहुत पैसे कमाने हैं और डॉलर्स में कमाने हैं, क्योंकि ऑलरेडी मैं आपको कह चुका हूं कि अगर आपको ज़्यादा पैसे बनाने हैं तो कुछ ऐसा करो कि रुपए में बनाओ और डॉलर में बेचो, तो फिर आपको समझ में आएगा कि पैसा होता क्या है। etsy बहुत अच्छा मार्केट प्लेस है, लेकिन etsy भी ऐसे आम सेलर्स को अलाउ नहीं करता है, वो भी अकाउंट सस्पेंड कर देता है। इसीलिए etsy पे भी अगर आप सेल करना चाहते हैं तो आपके प्रोडक्ट्स एंटीक होने चाहिए, विंटेज कलेक्शन होना चाहिए, हैंडमेड होने चाहिए, और साथ में आपका जो सेलिंग अकाउंट है वो etsy फ़ोन वेरिफिकेशन करता है, मतलब फ़ोन से आपको वेरीफाई करता है। अगर etsy सेटिस्फाई रहता है तो ही आपकी सेलिंग कंटिन्यू हो पाती है etsy पे, अदरवाइज वो अकाउंट सस्पेंड कर देता है। बट etsy एक ऐसा मार्केट प्लेस है जो ऑर्डर आते ही आपको पहले पेमेंट देता है आधी, मतलब पेमेंट आपको पहले मिल गई, आइटम आप बाद में शिप कर रहे हैं। सीओडी आप बंद कर सकते हो, आपके ऊपर है अगर आपको सीओडी ऑर्डर नहीं पसंद है। साथ में etsy सबसे अच्छा ये है कि जब आप कोई भी लिस्टिंग करेंगे तो जितनी कंट्रीज में etsy काम कर रहा है वहाँ पे ड्रॉप डाउन रहता है, आपको वो प्रोडक्ट जितने कंट्री में विजिबल कराना है, जहां जहां आपके कोरियर का टाई अप है या जहां जहां आप etsy के कोरियर पार्टनर का यूज कर रहे हैं, आप वो कंट्री सिलेक्ट कर लीजिए, उस कंट्री का अपना कोरियर चार्ज उसमें ऐड कर दीजिए, आपका जो सेल प्राइस है। इससे क्या होगा कि हर कंट्री की डिस्टेंस इंडिया से अलग-अलग है, कहीं पे आपका ज़्यादा कोरियर लग रहा है, कहीं पे कम कोरियर लग रहा है। तो उससे क्या है ना कि हर कंट्री में जो आपका वो प्रोडक्ट का प्राइस है ना वो अलग-अलग दिखाएगा। क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चंस आप में से लोग पूछते हैं कि सर हमको यूएस भी बेचना है, यूके भी बेचना है, बट हम अलग-अलग प्राइसिंग कैसे कर पाएंगे। तो वो लिस्टिंग करने के दौरान ही वो ऑप्शन आता है, मैं ऑलरेडी इसकी वीडियो बना चुका हूँ। तो Etsy इंटरनेशनल मार्केट प्लेस, या अगर आप इंटरनेशनली सेलिंग करना चाहते हैं तो Etsy बहुत बढ़िया मार्केट प्लेस है। यहाँ पे कमाई बहुत है, प्रॉफिट बहुत है। जो प्रोडक्ट इंडिया में आपको ecommerce मार्केट प्लेसेस पे दो हज़ार रुपए में बिकते हुए दिखेंगे, मे बी वही Etsy पे दस हज़ार, बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार रुपए में बिक रहे हों। क्योंकि Etsy पे जो बायर है ना वो एंटीक या हैंडमेड या विंटेज प्रोडक्ट पसंद करते हैं। तो यहाँ पे ऐसे प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा प्राइस पे सेल होते हैं। मतलब प्राइस आप डिसाइड करो कि उसको कितने हज़ार में बेचना है। फिलहाल वहाँ पे प्राइस तो डॉलर में होता है, बट आप उसको इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करोगे तो आपके लिए हज़ारों में हो जाता है। मतलब Etsy पे आप बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हो कम ऑर्डर्स में ही। बट Etsy अगर कोई प्रॉब्लम आती है, आप कस्टमर से चीटिंग करते हैं या कस्टमर्स को आप, आ, कस्टमर सर्विस को ध्यान में नहीं रखते हैं, तो Etsy फिर आपका अकाउंट सस्पेंड कर देता है। तो ये दोनों ही ऐसे मार्केट प्लेसेस हैं जहां पे सेलर्स की भीड़ कम है लेकिन प्रॉफिट मार्जिन ज़्यादा है। यहाँ पे आम सेलर्स जो बिल्कुल सीरियस नहीं है उनको ये लोग अलाउ नहीं करते हैं, और अगर वो धोखे से अलाउ भी हो गए उनको सस्पेंड कर देते हैं। तो आप इन दोनों मार्केट प्लेसेस को ट्राई कर सकते हो। बाकी आप मार्केट प्लेसेस जहां पे आप से बेच रहे हो Amazon, Flipkart, मीशो, वो आप बेचते रहो, नो प्रॉब्लम। आप इनको भी ट्राई करो, एक नया कस्टमर बेस आपको मिलेगा। आपके पास तो अपना डेटा लिस्टिंग्स है ही है, क्या आपको तो सिर्फ अपलोड ही करना है, तो आप कर सकते हो और अपने ब्रांड को एक नई हाइट तक ले जा सकते हो, एक नए कस्टमर बेस तक ले जा सकते हो और अपने ecommerce business को आप बूस्ट दे सकते हो इस आने वाली फेस्टिव सीजन में। तो इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूं वीडियो पसंद आई होगी। Thank you so much for watching.